जी वेलकम है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। आज O LEVEL का जो रिज़ल्ट आया है आप सभी जानते हैं, नाइलेट की ऑफिशियल वेबसाइट पे आज ही रिज़ल्ट आया है। वैसे तो कल ही आ गया था मेल के द्वारा, लेकिन जो आज फाइनल रिज़ल्ट आया है ऑफिशियल वेबसाइट पे वो आज यानी 1 नवंबर को आया है। बहुत से बच्चे पास हो गए हैं, उन सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। लेकिन कुछ बच्चे जो फेल हो गए हैं और फेल वो छोटी सी गलती की वजह से हुए हैं। O LEVEL में छोटी से छोटी गलती भारी पड़ जाती है बच्चों को, जैसे आपको मैं यहाँ पर दिखाऊंगा। अगर आपका आने वाले टाइम में एग्ज़ाम है, आप जनवरी 2024 में एग्ज़ाम में देंगे तो आप ज़रूर देखिए इस वीडियो को। देखिए O LEVEL में जो पास होने के लिए परसेंटेज चाहिए वो आपको टोटल 50% का एवरेज होना चाहिए आपका। और यहाँ पर अगर आप देखते हैं ओवरऑल 50% इनका एवरेज यहाँ पर है। तो फिर ये फेल क्यों हुए हैं? अगर इनका एवरेज 50% का है तो यहाँ पर फेल लिखा हुआ आप देख सकते हैं। एग्ज़ाम से पहले मैं आपको बार-बार एक ही बात कहता था कि ध्यान से समझ लीजिए पास होने के लिए क्या क्राइटेरिया है, क्या आपको, आपको किस तरीके से पास किया जाएगा। मेरी 2 से 3 वीडियो मिल जाएंगे आपको इसी के ऊपर कि O LEVEL में पास कैसे होते हैं। तो यहाँ पर इनके टोटल एवरेज जो 50% का ये है, लेकिन ये फिर भी फेल हो गए हैं। ग्रेड में एफ लिखा हुआ है और ये फेल हैं। तो फेल होने का कारण क्या है, अगर आप देखते हैं मॉड्यूल है इनका internet of things and its application, यानी M4R5 है। पास होने के लिए 50% का ओवरऑल एवरेज चाहिए, वो हुआ ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो है इनके 32 नंबर हैं अगर आप देखते हैं थ्योरी में, यानी जो एग्ज़ाम इन्होंने कंप्यूटर पे थ्योरी का दिया था MCQ का, उसमें इनके 32 नंबर हैं, और जो प्रैक्टिकल इन्होंने दिया उसमें इनके हैं 77 नंबर, यानी प्रैक्टिकल में अच्छे नंबर हैं इनके। हो सकता है इन्होंने पैसे दे के ये नंबर लिए हों, इनके बेचारे के पैसे जो है वो भी अब बेकार गए, इनको उसका कोई भी प्रॉफिट या कोई भी लाभ नहीं हुआ है। और सेंटर वाले पैसे वापस भी नहीं देंगे क्योंकि उन्होंने जो नंबर देने थे वो दे दिए, उनकी इसमें कोई जिम्मेदारी नहीं होती है। 32 नंबर आए हैं, अगर इनके 33 नंबर होते, अगर इनके 33 नंबर होते तो ये पास हो जाते, ये पास हो जाते अगर इनके 33 नंबर होते, क्योंकि 33 पे पास किया जाता है। मिनिमम जो आपके होने चाहिए, मिनिमम मिनिमम दोनों में, प्रैक्टिकल में भी और थ्योरी में भी मिनिमम मिनिमम 33 नंबर आपके होने चाहिए और टोटल एवरेज आपका 50% का होना चाहिए। अब जैसे यहाँ पर ओवरऑल एवरेज तो 50% का है, लेकिन यहाँ पर मिनिमम 33 नंबर नहीं है, इसीलिए इनको फेल किया गया है और कोई दूसरा कारण नहीं है। तो आपको भी ये ध्यान देना है कि कम से कम, कम से कम 33 नंबर तो आपके होने चाहिए, अदरवाइज़ आप फेल हो सकते हैं, चाहे आपके प्रैक्टिकल में कितने भी नंबर हो तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर यहाँ पर थ्योरी में 77 नंबर या मान लीजिए 78 नंबर होते और प्रैक्टिकल में 33 नंबर से कम होते, 32 होते, 31 होते, तो भी फेल होते, क्योंकि प्रैक्टिकल में भी आपको मिनिमम 33 चाहिए और इसमें भी आपको मिनिमम 33 नंबर आपके जो है होने चाहिए। दूसरे बच्चे का मेरे पास एक और मैसेज आया है, आपको मैं दिखाऊं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो फेल हुए हैं 49.80 का इनका ओवरऑल एवरेज बना, और चाहिए कितना आपको 50% का चाहिए, यानी पॉइंट बीस परसेंट से ये फेल हुए हैं, पॉइंट बीस यानी पूरा एक नंबर भी नहीं, एक नंबर की भी कमी नहीं है इनको पास होने में, लेकिन फिर भी इनको फेल किया गया है। तो ये छोटी छोटी मिस्टेक, छोटी छोटी गलतियाँ आपको फेल करवा देती हैं। एग्ज़ाम में एक नंबर की बहुत अहमियत है, बहुत ज़रूरी है आपको एक नंबर लाना। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि चलो एक नंबर की कमी है तो पास कर देते हैं, कोई बिल्कुल ऐसे में पास नहीं करते, बच्चों को फेल कर देते हैं क्योंकि इनको अपनी फ़ीस से मतलब होता है। अब आपको फिर ग्यारह सौ रुपये पे करने पड़ेंगे, फिर से पेपर लॉक करना पड़ेगा, फिर से तैयारी करनी पड़ेगी, फिर से आपको वही सिर में दर्द रहेगा आपके जब तक आपका ये एग्ज़ाम हो नहीं जाता। तो इसीलिए अगर आपका आने वाले टाइम में एग्ज़ाम है, ध्यान से पढ़िए, एक बार में एग्ज़ाम दीजिए, लेकिन ऐसे दीजिए कि वो पास हो सके। कम से कम इतनी पढ़ाई तो आपको करनी ही पड़ेगी। तैंतीस तैंतीस नंबर सौ में से होते हैं, तैंतीस नंबर कभी आप सोच रहे हैं कि पचास में से होते हैं, सौ में से तैंतीस नंबर लाना इतना कठिन भी नहीं है। बहुत से बच्चे ए ग्रेड के साथ पास होते हैं। मैं आपको दिखाऊँ एक बार, ये देखिए आप यहाँ पे इनका ए ग्रेड है और दूसरे में भी इनका ए ग्रेड है। मॉड्यूल आप देखेंगे, एक तो इनका Python है और दूसरा आईओटी यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स। अठहत्तर नंबर है थ्योरी में और इनके सेवेंटी सिक्स नंबर हैं इनके उस Python वाले में, ठीक है ना। और प्रैक्टिकल में भी बहत्तर सतहत्तर नंबर है, अच्छे नंबर है। और सेवेंटी फाइव और सेवेंटी सिक्स इनका जो एवरेज बना, टोटल ओवरऑल एवरेज जो ये बनता है, इस पर ए ग्रेड बनता है। सेवेंटी फाइव से ऊपर आपका ए ग्रेड बनता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो दोनों में इनका ए ग्रेड है। तो बहुत से बच्चे अच्छे ग्रेड से पास होते हैं, बहुत से बच्चे फेल हो जाते हैं कुछ पॉइंट की वजह से। तो इसलिए आपको इन गलतियों से बचना है, ध्यान से आपको एग्ज़ाम देना है अगर आपका आने वाले टाइम में एग्ज़ाम है तो। फेल होने का बस यही कारण है। अगर आपके पास कोई डाउट है, कोई आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको वहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।